नमस्कार साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रोस्टर क्लियरेंस को लेकर, जो कि आप सभी लोगों को पता भी होगा कि कल माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से आपके माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में बैकलॉग सहित यहाँ पर जो आपका रोस्टर है वो यहाँ पर आपके क्लियर करने को लेकर आदेश जो है वो दिए गए हैं, ताकि जल्द ही बीपीएससी को TRE थर्ड की रिक्तियाँ जो है प्राप्त हो सके और समय रहते बीपीएससी की तरफ से आपका TRE थर्ड का रिजल्ट जो है वो जारी किया जा सके। जो कि इसको लेकर आप यहाँ पर देखेंगे तो आज के जितने भी न्यूज़पेपर हैं सभी न्यूज़पेपर में यहाँ पर आपके डिस्कस जो है किए गए, तो थोड़ा सा यहाँ पर न्यूज़पेपर को देखेंगे। उसके बाद ऑफिशियली जो आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक का आदेश है उसको लेकर भी हम यहाँ पर देखेंगे। और एक तरीके से जो आपका मेन है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रपत्र, यानी इसी के आधार पर जो आपका सीट है वो यहाँ पर आपका बंटवारा जो है किया जाएगा। तो इसमें भी देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर जो आपके बैकलॉग की रिक्तियाँ हैं और जो आपका चालू रोस्टर है तो किस तरीके से यहाँ पर आपका क्लियर जो है किया जाएगा, यानी जो आपका सीट है तो किस तरीके से यहाँ पर आपका डिवाइड जो है होगा। तो इन सभी चीज़ों को लेकर हम यहाँ पर जो है बात करने वाले हैं। एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा कि जब यहाँ पर आपके बैकलॉग के बारे में आपके जिक्र जो है कर दिए गए, इसका मतलब साफ है कि आप लोग का जो कट ऑफ होगा वो यहाँ पर थोड़ा बहुत नहीं बल्कि अच्छा खासा नीचे जो है वो जाने वाला है। तो अंत तक जुड़े रहेगा, निश्चित तौर पे पूरा कोशिश रहेगा कि इस वीडियो के माध्यम से आप लोग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हेल्प जो है मिलेगा। आप यहाँ पर इसको जो है वो सबसे पहले ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो आपके बैकलॉग हैं बहुत ही आसान भाषा में और बहुत ही साधारण तरीके से और बहुत ही कम समय में इसे आप यहाँ पर समझिएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पर क्या है कि कोई भी आपकी वैकेंसी की जा रही है, जब यहाँ पर आपकी वैकेंसी की जा रही है यानी कोई भी आपकी भर्ती यहाँ पर की जा रही है तो उस भर्ती में टोटल जो आपका सीट है वो यहाँ पर आपका सीट नहीं भर पाता है। इसका मतलब है कि आपका सीट बचा, और ये भी आप ध्यान रखिएगा कि जब यहाँ पर आपका सीट बचा तो जो आपका आरक्षित सीट होगा यानी जो आपका रिजर्वेशन वाला जो आपका कोटा है वही आपका बचेगा, क्योंकि जो आपका अनरिजर्व सीट है वो तो यहाँ पर आपका टोटल कंप्लीट आपका फुल हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या है कि आपका जो सीट यहाँ पर पहली वैकेंसी का बचा, फिर अब यहाँ पर क्या है कि आपकी अगली वैकेंसी जब यहाँ पर आएगी तो पीछे यानी इसके पहले की जो आपकी वैकेंसी की गई थी तो उस टाइम पे जो आपका सीट बचा था तो उसकी जो टोटल रिक्तियाँ होंगी वो यहाँ पर आपकी जो अगली वैकेंसी है उसमें यहाँ पर आपके काउंट जो है वो आपके कर ले जाएंगी, यानी इसमें वो आपकी रिक्तियाँ जो है वो जुड़ जाएगी। अब यहाँ पर यह भी ध्यान रखिएगा कि जब यहाँ पर आपकी रिक्तियाँ किसमें बची थी, जो आपका आरक्षित वाला जो आपका कोटा था उसी उसी की आपकी रिक्तियाँ बची थी। इसका मतलब साफ है कि इसमें जब आपकी रिक्तियाँ जुड़ेगी तो जिस कोटा से जो आपकी रिक्तियाँ बची रहेंगी अगले वाली वैकेंसी में उसी कोटा में जो आपकी रिक्तियाँ हैं तो वो यहाँ पर आपके जो है वो जुड़ेंगी। अब यहाँ पर बीपीएससी टीचर को लेकर अब यहाँ पर आप आसानी से समझ सकते हैं कि जैसे बीपीएससी के माध्यम से बीपीएससी TRE फर्स्ट और TRE टू आपका यहाँ पर करा लिया गया है। अब यहाँ पर बीपीएससी TRE थर्ड आपका आया तो यहाँ पर बीपीएससी TRE फर्स्ट और बीपीएससी TRE टू की जो आपकी रिक्तियाँ बची हैं, यानी इसकी भी जो आपकी रिक्तियाँ बची होंगी, आपका आरक्षित वाला जो आपका कोटा होगा उसी में आपकी रिक्तियाँ बची होंगी, क्योंकि अनरिजर्व का तो कोई आपका यहाँ पर रिक्तियाँ बचेगा ही नहीं। तो अब यहाँ पर TRE फर्स्ट और TRE टू में जो आपका जिस श्रेणी यानी जिस कोटा यानी जो आपका आरक्षित वाला कोटा है, जिस कोटा से जितनी आपकी रिक्तियाँ बची रहेंगी उतनी ही उत, वो सभी रिक्तियाँ जो आपकी होंगी उसी कोटा में जो आपका TRE थर्ड का जो आपका वैकेंसी होगा उसमें यहाँ पर आपकी जो है वो जुड़ जाएंगी। इसलिए आप यहाँ पर थोड़ा सा अचंभित मत होगिएगा मत होगिएगा। जब यहाँ पर आपका TRE थर्ड की रिक्तियाँ आएंगी तो उस टाइम पे जो आपका आरक्षित वाला जो आपका कोटा होगा यानी आरक्षित वाला जो श्रेणी होगा उसमें यहाँ पर आपको अच्छी खासी जो संख्या होगा यानी जो आपकी रिक्तियाँ हैं वो यहाँ पर आपको जो है वो देखने को मिलेगा। तो क्यों देखने को मिलेगा, यहाँ पर जो आपके बैकलॉग है इसकी यानी जो आपके पीछे की जो आपकी रिक्तियाँ हैं वो यहाँ पर आपका TRE थर्ड में जुड़ने जो है वो जा रही हैं। तो ये यहाँ पर आपका जो बैकलॉग है इस तरीके से यहाँ पर आपका कंडीशन हो गया। और ये जो आपके बैकलॉग की रिक्तियाँ हैं सभी वर्ग के लिए है, क्योंकि अभी आप देखेंगे तो कल का जो आपका आदेश है माध्यमिक शिक्षा निदेशक का आदेश है यानी नौवीं से दसवीं और यहाँ पर ग्यारहवीं से बारहवीं के लिए। तो आपके मन में संशय होगा कि क्या प्राइमरी और जूनियर यानी सिक्स टू एट का क्या इस तरीके से आपकी रिक्तियाँ नहीं जुड़ेंगी, तो उसके भी जुड़ेंगी, क्योंकि इसके पहले आपने देखा था कि जो आपके प्राथमिक शिक्षा निदेशक थे उनके तरफ से प्राइमरी और सिक्स टू एट यानी जो आपका जूनियर जिसे हम सिक्स टू एट यानी जूनियर कहते हैं, तो उसकी भी जो आपके बैकलॉग की जो आपकी रिक्तियाँ थी उसको भी जोड़ने को लेकर TRE थर्ड को लेकर आपके रोस्टर क्लियरेंस को लेकर आपके आदेश जो है वो दिए गए थे, शायद आपको पता होगा। तो इसलिए ये जो आपका बैकलॉग वाला है यानी TRE थर्ड में जो आपका TRE फर्स्ट और TRE टू की रिक्तियाँ जुड़ेंगी तो प्राइमरी में की भी जुड़ेंगी और सिक्स टू एट में भी जुड़ेंगी और टीजीटी में भी जुड़ेंगी और यहाँ पर आपके पीजीटी में भी जो है वो जुड़ेंगी। थोड़ा सा यहाँ पर न्यूज़पेपर को लेकर आप यहाँ पर जो है वो देख सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से कल जो आपका आदेश जारी किया गया था उसमें यहाँ पर कोर्ट केस के बारे में जो है वो जिक्र किया गया है। और हालांकि ऐसा भी है शिक्षा विभाग चाहे कोई भी राज्य का शिक्षा विभाग हो वो उनके ऊपर जब तक कोई कोर्ट का दबाव नहीं होता है तो वो लोग यहाँ पर कुछ भी जो है वो नहीं करते हैं। पहले इनके तरफ से गलत तरीके से जो आपका रोस्टर है वो यहाँ पर क्लियर करने के बाद जो आपकी रिक्तियाँ हैं वो यहाँ पर आपकी दे दी गई थी। अब यहाँ पर जब आपका कोर्ट में मामला गया तो फिर उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बोला गया कि TRE थर्ड के तहत दो बार जो आपकी रिक्तियाँ भेजी गई थी जो कि रोस्टर क्लियर होने के बाद तो उसको यहाँ पर निरस्त जो है वो समझा जाए, यानी दो बार यहाँ पर आपका जो भी मेहनत किया गया था उसे यहाँ पर समाप्त कर दिया गया है। अब यहाँ पर TRE थर्ड में फिर से आपका रोस्टर होने के बाद यहाँ पर आपको रिक्तियाँ जो है वो देखने को मिलेगा। तो उसके बारे में यहाँ पर आपके जिक्र जो है किए गए हैं। और नीचे आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपका रोस्टर क्लियरेंस होगा पचास परसेंट जो आपका आरक्षण होगा उसी प्रावधान के यानी उसी के अनुरूप यहाँ पर आपका जो है बनाया जाएगा, जो कि आप सभी लोगों को पता होगा कि TRE थर्ड के जब स्टार्टिंग में वैकेंसी आई थी तो उस टाइम पे जो आपका पंद्रह परसेंट बढ़ा हुआ आरक्षण था उसी आरक्षण के हिसाब से आपके TRE थर्ड की वैकेंसी आई थी। लेकिन उसके बाद यहाँ पर जो आपका पटना हाई कोर्ट है तो पटना हाई कोर्ट की तरफ से यह जो आपका पंद्रह परसेंट बढ़ा हुआ आरक्षण है उसको यहाँ पर आपके समाप्त जो है कर दिए गए। तो उसी को लेकर यहाँ पर आपका बोला गया कि जो आपका पुराना वाला जो आपका आरक्षण का प्रावधान होगा जो कि पचास परसेंट आपका आरक्षण था और दस परसेंट यहाँ पर आपका ई डब्ल्यू एस जिनको आपका इस तरीके से आरक्षण यहाँ पर आपके दिए जाते हैं, तो उसी के अनुसार यहाँ पर क्या होगा कि अब जो TRE थर्ड का रोस्टर होगा वो यहाँ पर आपका क्लियर होने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो बोला गया है तीसरे चरण में यहाँ पर आपका माध्यमिक और उच्च माध्यमिक यानी टीजीटी पीजीटी में अड़तीस हज़ार से अधिक पदों पर यहाँ पर जो आपकी नियुक्ति है वो यहाँ पर आपके की जानी है। अब यहाँ पर आपका बैकलॉग की रिक्तियाँ जब यहाँ पर आपके जुड़ जाएंगे तो संभवतः यहाँ पर है कि अच्छी खासी जो आपकी रिक्तियाँ हैं वो यहाँ पर आपके टोटल हो जाएंगे। तो उसको लेकर यहाँ पर आपके दिए गए हैं। अगला वाला न्यूज़पेपर देखेंगे तो इसमें कोई आपका खास नहीं है, इसमें उसी को लेकर बोला गया कि तीन दिन के अंदर यहाँ पर जो आपका बैकलॉग का पद होगा तो उसको यहाँ पर जोड़कर यहाँ पर जो आपका रोस्टर है वो यहाँ पर आपके क्लियर करने को लेकर आपके बोले गए हैं। और इसमें देखेंगे तो कोई आपका यहाँ पर खास नहीं है।
यहाँ पर अगला जो आपका माध्यमिक शिक्षा निदेशक का आदेश है उसको आप यहाँ पर शॉर्टकट तरीके से थोड़ा सा आप यहाँ पर जो है वो देख लीजिए। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो साफ तौर पे यहाँ पर जो आपके माध्यमिक यानी नौवीं से दसवीं और यहाँ पर उच्च माध्यमिक यानी इलेवन टू ट्वेल्थ के बारे में आपके जिक्र जो है किए गए हैं। इसमें बोला गया कि जो आपका टीआरई फर्स्ट और टीआरई टू के तहत नियुक्ति होने के बाद जो भी यहाँ पर आपकी रिक्तियाँ बची हैं उसको यहाँ पर टीआरई थर्ड में यहाँ पर बैकलॉग के साथ यहाँ पर क्या है कि जो आपका आरक्षण है उसका यहाँ पर समाधान समा समाशोधन करते हुए यहाँ पर जो आपका रोस्टर है वो यहाँ पर आपके क्लियर करने को लेकर। और हमने पहले ही आपको बता दिया कि जो आपके प्राथमिक शिक्षा निदेशक थे उनकी तरफ से इसी तरीके का आपका आदेश जो है पिछले महीने आपने देखा था या फिर ठीक ठाक दिन हो गया, उसमें आपका बोला गया था कि प्राइमरी और सिक्स टू एट में इस तरीके से जो आपका बैकलॉग का पद होगा उसका यहाँ पर गणना करते हुए टीआरई थर्ड का जो आपका रोस्टर होगा वो यहाँ पर आपका क्लियर जो है किया जाए। तो ऑलरेडी सभी वर्ग में प्राइमरी, जूनियर और माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में इस तरीके से टीआरई फर्स्ट और टीआरई टू की जो रिक्तियां हैं वो यहाँ पर आपका काउंट होकर टीआरई थर्ड में जो है वो देखने को मिलेगा। इसमें आप देखेंगे तो उसी को लेकर बोला गया कि इसके पहले जो आपकी रिक्तियाँ आई थी यानी रोस्टर क्लियर होने के बाद तो बगैर यहाँ पर जो आपके बैकलॉग का जो आपका पद होगा उसका यहाँ पर गणना नहीं किया गया था और फिर उसी तरीके से आपकी रिक्तियाँ जो है आपकी आ गई। और फिर यहाँ पर जो आपके सामान्य प्रशासन विभाग हैं उनकी तरफ से इस मैटर पे आपकी आपत्ति भी जो है वो दर्ज किया गया था। और फिर आपत्ति दर्ज करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो आपका आरक्षण रोस्टर है उसमें यहाँ पर समा समाशोधन कराकर जो आपका मुख्यालय है तो उसके पास भी यहाँ पर आपका भेजा गया। फिर यहाँ पर देखेंगे तो जो आपके पटना हाई कोर्ट है उनमें यहाँ पर बोला गया कि जो आपके गौरव कुमार एवं अन्य बनाम यहाँ पर जो आपका बिहार राज्य सरकार है उसमें यहाँ पर इस तरीके से जो आपका वाद वगैरह है यानी जो आपका केस वगैरह है वो यहाँ पर आपका हुआ था। तो फिर उसके बाद यहाँ पर जो आपका पारित आदेश है उस आदेश का मुख्य कार्यकारी यहाँ पर आपका आंसर जिसके बारे में यहाँ पर आपके डिस्कस जो है किए गए हैं। तो उसी को लेकर यहाँ पर आपका बोला गया कि जो इसके पहले का जो आपका आरक्षण रोस्टर दिया गया था तो जो कि दो बार यहाँ पर आपके जिक्र जो है किए गए हैं कि दो बार आपका आया था तो उसे यहाँ पर निरस्त जो है वो समझा जाए यानी वो यहाँ पर आपका खत्म हो गया। पहले वाली जो रिक्तियाँ आप समझ रहे थे कि इस सब्जेक्ट में और इस वर्ग में और ये जो आपका आरक्षण का कोटा है उसमें टोटल आपकी रिक्तियाँ हैं और जिला वाइज भी आप रिक्तियाँ आपने देखा होगा तो सभी जो आपके रोस्टर क्लियर हुआ था वो सभी यहाँ पर आपके निरस्त जो है हो गए हैं। अब यहाँ पर जो आपका नया आएगा उसी के हिसाब से जो आपका टीआरई थर्ड की वैकेंसी होगी या फिर जो आपकी रिक्तियाँ हैं वो यहाँ पर आपके जो है होंगी। तो उसी को लेकर यहाँ पर आपके बोले गए हैं और सभी ज़िलों से जो आपकी जिस तरीके से पहले आपकी रिक्तियाँ थी उसी तरीके से रहेंगी, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है रिक्तियाँ तो आपकी आती हैं, उसके साथ ही ज़िले वाइज जो आपकी टोटल वैकेंसी है वो भी यहाँ पर आपके आती हैं। और समय को देखेंगे तो बहुत ज़्यादा दिन का समय नहीं दिया गया, तीन दिन का यहाँ पर समय जो है वो दिया गया है। यानी तीन दिन के अंदर के बारे में यहाँ पर आपके जिक्र जो है किया गया कि तीन दिन के अंदर ये काम जो है वो यहाँ पर आपके कंप्लीट जो है हो जाने चाहिए, जो कि कल ही का ये आपका आदेश जारी किया गया है। तो एक से दो दिन के अंदर ये जो आपका यहाँ पर काम होगा वो यहाँ पर आपके कंप्लीट जो है हो जाएंगे। अब यहाँ पर जो आपका मेन होगा उसे आप यहाँ पर देख लीजिए, क्योंकि आदेश में कोई उस तरीके का आपका खास नहीं था।
देखिए यहाँ पर जो आपका जो जो आपके बैकलॉग का जो आपका पद है उसके बारे में आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो कि स्टार्टिंग में हमने बताया था कि जो आपके बैकलॉग का पद होगा वो यहाँ पर जो आपका रिजर्व का कोटा होगा सिर्फ उसी में ही यहाँ पर आपके जाएंगे। जो आपका अनरिजर्व का कोटा है उसमें यहाँ पर आपको रिक्तियाँ जो है वो देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि आप यहाँ पर खुद जो है वो देखेंगे यहाँ पर आपके जो बैकलॉग का जो आपकी रिक्ति हैं उसके बारे में यहाँ पर आपके दिए गए। ये जो आपका प्रारूप है इसी प्रारूप पे ही यहाँ पर जो आपका TRE third का जो आपका टीजीटी और पीजीटी, क्योंकि आप यहाँ पर देखेंगे टीजीटी और पीजीटी की आपकी रिक्तियों को लेकर बोला गया है, तो इसमें ही आपकी जो रिक्तियां होंगी वो यहाँ पर आपके सेटअप जो है की जाएंगी। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आपका बैकलॉग की जो आपकी रिक्ति हैं इसमें एससी, एसटी और फिर यहाँ पर आप सभी लोग को पता है कि बिहार में जो ओबीसी कैंडिडेट हैं उनको दो भाग में आपके डिवाइड जो है किया गया, एक तो आपके बीसी और यहाँ पर आपके ईबीसी, दोनों को लेकर यहाँ पर आपके दिए गए हैं। और यहाँ पर आपका डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी का मतलब यहाँ पर जो आपके वुमेन बैकवर्ड, बैकवर्ड क्लासेस हैं उसके बारे में यहाँ पर आपके दिए गए। शायद इनको तीन परसेंट का आपका रिजर्वेशन वगैरह जो है वो दिया गया है, अपडेट नहीं है, शायद हो सकता है कि बढ़ा हो या फिर कम हो, लेकिन कुछ इसी तरीके से यहाँ पर जो वुमेन बैकवर्ड क्लासेस हैं उनको यहाँ पर रिजर्वेशन का प्रावधान है। तो नॉर्मल सी बात है ये भी रिजर्व कोटा में आई तो उनकी रिक्तियों को लेकर यहाँ पर आपके दिए गए। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो कहीं पर भी जो आपका अनरिजर्व का जो आपका कोटा है वो यहाँ पर आपका जो है वो नहीं दिया गया है। फिर यहाँ पर जो आपका टोटल है यानी इनका मिलाकर यहाँ पर टोटल आपका कितना होता है उसकी रिक्तियों को लेकर यहाँ पर आपके दिए गए हैं। फिर उसके बगल में आप यहाँ पर देखेंगे तो चालू रोस्टर को लेकर जो कि हमने ऊपर ही आपको न्यूज़पेपर में दिखाया और ऊपर ही आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक आदेश से जो आपका चालू रोस्टर होगा, जो कि आप सभी लोगों को पता है कि पचास परसेंट जो आपका आरक्षण होगा इस यही आपका आरक्षण होगा, क्योंकि पंद्रह परसेंट बढ़ा हुआ आरक्षण पटना हाईकोर्ट की तरफ से आपके खारिज जो है कर दिए गए हैं। तो ये जो आपका चालू रोस्टर होगा, चालू रोस्टर में आपका पचास परसेंट के हिसाब से, तो इसमें आप सभी जो जितना भी आपका वर्ग है उसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये यहाँ पर आपका एससी है, एसटी है, ई, जो आपके ईबीसी हैं, बीसी हैं और यहाँ पर जो आपके डब्ल्यूबीसी जो कि हमने पहले ही बताया कि जो आपके वुमेन बैकवर्ड क्लासेस हैं उनको लेकर यहाँ पर आपके ईडब्ल्यूएस, यहाँ पर आपके अनरिजर्व हो गए। फिर यहाँ पर आपका अंत में यहाँ पर टोटल कितनी आपकी वैकेंसी हुई सभी को मिलाकर वो यहाँ पर आपका काउंट जो है कर दिया जाए कर दिया जाएगा। अब इसमें आप लोग के मन में एक चिंता होगा कि यहाँ पर आपका अनरिजर्व फीमेल का यहाँ पर आपका कहाँ पर गया, क्योंकि यहाँ पर तो सिर्फ आपके अनरिजर्व को लेकर यहाँ पर आपके दिए गए हैं, तो उसको लेकर बिल्कुल आप यहाँ पर चिंतित मत होइए, आप यहाँ पर बगल में जो है वो देख सकते हैं। अब यहाँ पर तीसरा वाला कॉलम देखेंगे तो यहाँ पर आपकी कुल रिक्तियाँ, यानी स्टार्टिंग में जो आपका बैकलॉग वाला आपकी रिक्तियाँ था, फिर उसके बाद जो आपका चालू रोस्टर वाली रिक्तियाँ थे, तो उन दोनों रिक्तियों को यहाँ पर आपके काउंट करने को लेकर आपके बोले गए हैं। फिर अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो आपका महिलाओं का आरक्षण वाला है तो उसे आप यहाँ पर जो है वो देख लीजिएगा। इसमें आप चिंता मत करिएगा कि हमारा वाला यहाँ पर जो आरक्षण है वो यहाँ पर आपका कहाँ पर चल गया। तो इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर जो महिलाएँ हैं उनको यहाँ पर जो पैंतीस परसेंट जो आपका आरक्षण होगा उसी के आधार पर मतलब पैंतीस परसेंट जो आपका आरक्षण का दर है, जो कि क्षैतिज आरक्षित जो आपका पद है उसके बारे में यहाँ पर आपके दिए गए। आप बोलेंगे कि पचास परसेंट, तो देखिए पचास परसेंट आपका टीजीटी पीजीटी में नहीं दिया जाता है। टीजीटी पीजीटी में आपका पैंतीस परसेंट आरक्षण का प्रावधान है, जो आपका प्राइमरी और आपका जूनियर यानी सिक्स टू एट है, तो उसमें यहाँ पर पचास परसेंट जो फीमेल है उनको यहाँ पर रिजर्वेशन आपके जो है वो दिए जाते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पैंतीस परसेंट आपका आरक्षण मिलेगा। पैंतीस परसेंट पे आप यहाँ पर देखेंगे एस सी और एस टी और ई बी सी और यहाँ पर आपके बी सी फिर यहाँ पर जो आपके डब्ल्यूबीसी हैं उनको लेकर यहाँ पर ईडब्ल्यूएस और यहाँ पर आपका अनरिजर्व। ध्यान रखिएगा कि ये जो आपका अनरिजर्व है, इस अनरिजर्व में जो मेल कैंडिडेट है वो नहीं आएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो फीमेल कैंडिडेट मतलब यहाँ पर जो महिलाओं को आरक्षण है सिर्फ वो वाला जो आपका पद होगा वो सिर्फ आपके महिलाओं के लिए जो है आपके आरक्षित हैं। तो इसलिए यहाँ पर जो अनरिजर्व फीमेल हैं उसको लेकर यहाँ पर आपके जो है वो दिए गए हैं। टोटल यहाँ पर कितनी रिक्तियाँ होंगी उसको लेकर यहाँ पर टोटल आपका काउंट जो है वो करना है, यानी इनकी जो टोटल यहाँ पर रिक्तियाँ हैं उसके बारे में यहाँ पर आपके दिए गए हैं। और उसके बगल में आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो आपका दिव्यांगता का कोटा है, यानी जो भी दिव्यांगता श्रेणी के अभ्यर्थी हैं उनको लेकर यहाँ पर आपके दिए गए हैं। और यहाँ पर जो स्वतंत्रता सेनानी के मतलब जो हैं उनके घर परिवार या फिर जिनको भी स्वतंत्रता सेनानी का जो आपका रिजर्वेशन दिया जाता है तो उसके बारे में ये जो आपका कॉलम है यहाँ से लेकर यहाँ पर आप देखेंगे तो ये यहाँ पर आपका जो कॉलम है वो यहाँ पर आपका बनाया हुआ है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो आपका सीट है वो यहाँ पर आपका बंटवारा होगा। और बिल्कुल ये तो आपका माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का है, प्राइमरी का भी बिल्कुल इसी तरीके से जो आपका रोस्टर है वो यहाँ पर आपका क्लियर होगा। बस प्राइमरी में आपके एक चीज़ यहाँ पर आपका बदलाव रहेगा कि यहाँ पर जो आपका जो फीमेल कैंडिडेट हैं जिनको यहाँ पर आपका यहाँ पर आपका पैंतीस परसेंट जो आपका आरक्षण है, बस प्राइमरी और सिक्स टू एट यानी जूनियर में आप यहाँ पर देखेंगे तो आपके पचास परसेंट जो आपका आरक्षण है वो यहाँ पर आपका जो है वो दिया जाएगा। बाकी ये जो आपका जो प्रपत्र है बिल्कुल यहाँ पर आपके जो है वो सेम रहेंगे। तो हमने प्राइमरी और सिक्स टू एट को लेकर हमने बता दिया कि इस, इस, इसी तरीके से जो आपका बैकलॉग की जो आपकी रिक्तियाँ हैं वो यहाँ पर आपके रहेंगी। और बिल्कुल जो आपका पहले जैसे जिस तरीके से आपका आरक्षण का प्रावधान था पचास परसेंट जो महिलाओं के लिए रहता है प्राइमरी और सिक्स टू एट में, तो वो आपका सेम उसी तरीके से रहेगा, उसमें कोई आपका बदलाव जो है वो नहीं किया गया है। अब यहाँ पर आप लोग बोलेंगे कि कितनी आपकी रिक्तियाँ जो है बढ़ेगी, तो देखिए हम संख्या में तो यहाँ पर रिक्तियाँ नहीं बता सकते कि कितनी लगभग आपकी संख्या में रिक्तियाँ बढ़ेंगी। हालांकि जब प्राथमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से आपके आदेश जारी किए गए थे तो उस टाइम पे न्यूज़ पेपर में कुछ आपका संख्या को लेकर आपके जो है वो दिए गए थे। बाकी इसको लेकर कुछ भी आपको चिंता नहीं करना है, क्योंकि चिंता इसलिए नहीं करना है क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि ये जो आपका आदेश जारी किया गया तीन दिन का समय यहाँ पर आपके जो है वो दिए गए हैं। तीन दिन में ये जो आपका रोस्टर है वो यहाँ पर आपका क्लियर हो जाएगा। तो तीन चार दिन के अंदर यहाँ पर क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि कितने जो आपका टीआरई फर्स्ट और टीआरई टू की रिक्तियां बची थी, जिसको यहाँ पर आपके टीआरई थर्ड में जो है वो जोड़े गए हैं, और फिर उसके बाद टीआरई थर्ड में टोटल आपकी कंप्लीट कितनी रिक्तियां जो है होती हैं। तो इसको लेकर आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल एग्जैक्ट जो आपका डाटा होगा, एग्जैक्ट जो आपकी रिक्तियाँ होंगी कुछ ही दिन के बाद यहाँ पर आपको जो है वो देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए कट ऑफ आपका कम जाएगा, क्या हकीकत में कम जाएगा? तो बिल्कुल यस, यहाँ पर आपके कम जाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी आप यहाँ पर समझिए कि बीपीएससी टीआरई फर्स्ट में जितनी आपकी रिक्तियाँ थी उससे काफ़ी मतलब बहुत ज़्यादा आपकी रिक्तियाँ बचाई गई थी। बीपीएससी की तरफ से पूरा आपका रिजल्ट जो है वो जारी नहीं किया गया था। उसी तरीके से टीआरई टू में भी वही हाल था। तो जब यहाँ पर जो आपका ऑलरेडी टीआरई थर्ड में अच्छी खासी रिक्तियाँ हैं और उसके बावजूद बीपीएससी टीआरई फर्स्ट और टीआरई टू की जब आपकी रिक्तियाँ जुड़ जा रही हैं टीआरई थर्ड में, तो इसका मतलब है कि टीआरई थर्ड में आपकी अच्छी खासी रिक्तियाँ जो है वो आ जाएंगी। और जब यहाँ पर आपकी अच्छी खासी रिक्तियाँ आएंगी तो जो आपका कट ऑफ होगा ऑलरेडी यहाँ पर आपके नीचे जो है वो जाएंगे, क्योंकि कंपटीशन को लेकर हो या फिर उतना मैक्सिमम कैंडिडेट को लेकर भी आप देखेंगे तो कोई उतना मतलब कोई खास तौर पे जो कैंडिडेट हैं वो लोग यहाँ पर पेपर देने, ऐसा नहीं कि बीस लाख पच्चीस लाख लोग पेपर जो है वो दिए हैं। तो यहाँ पर जो आप लोग का कट ऑफ है वो मतलब अच्छा खासा ठीक ठाक जो है वो कम होने वाला है।
यहाँ पर अनरिजर्व का देखिए जो कट ऑफ है उसमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर बदलाव जो है वो देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन नॉर्मल सी बात है, जब यहाँ पर आरक्षित सीट की भी जो आपकी रिक्तियाँ बढ़ रही हैं तो यहाँ पर अनरिजर्व में भी थोड़ा बहुत यहाँ पर आपके चांस होते हैं कि जो आपका कट ऑफ है वो यहाँ पर आपका नीचे जो है वो जाएगा। बाकी जो आरक्षित श्रेणी के जो कैंडिडेट हैं, यानी आप यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, तो आप लोग का जो कट ऑफ होगा वो आप एक तरीके से मान सकते हैं कि कुछ ऐसे भी श्रेणी होंगे जो जितना बीपीएससी की तरफ से आपके पासिंग मार्क्स दे दिए गए हैं उतना यदि आपका यहाँ पर आता है तो आपके यहाँ पर जो सिलेक्शन होगा वो यहाँ पर आपका हो ही जाएगा, यहाँ पर कोई जो है वो रोक नहीं सकता है। और एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा कि यदि मान लीजिए यहाँ पर जब आपका सीट नहीं भरता है तो आप शायद टीआरई थर्ड का नोटिफिकेशन दे भी देखे भी होंगे, जिसमें आपका बोला गया था कि पचहत्तर परसेंट जो आपका सीट होगा उसको हम यहाँ पर किसी भी तरीके से किसी भी हर हालत में जो है वो भरेंगे। यानी यदि मान लीजिए कोई जो आपका श्रेणी है उस श्रेणी में उतना जो रिक्तियां हैं वो आपकी रिक्तियां जो है वो ज़्यादा है, लेकिन पास होने वाले कैंडिडेट यहाँ पर कम हैं, तब यहाँ पर पचहत्तर परसेंट सीट भरने के लिए क्या होगा कि उसका जो कट ऑफ होगा उसको यहाँ पर जो आपके पासिंग मार्क्स दिए गए हैं बीपीएससी की तरफ से उसको भी शिथिल आपका कर दिया जाएगा। यानी पचहत्तर परसेंट जो आपका सीट है वो यहाँ पर किसी भी हर हालत में यहाँ पर भरना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से जो आपके कट ऑफ वगैरह हैं उसे भी आप यहाँ पर मान सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा आपका कम जो है आपका होने वाला है। बाकी अपने से भी आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि टीआरई थर्ड में रिक्तियाँ बहुत मतलब अच्छी खासी रिक्तियाँ हैं और ऑलरेडी जब यहाँ पर और टीआरई फर्स्ट और टीआरई टू की रिक्तियाँ आ रही हैं तो रिक्तियाँ अच्छी खासी होने वाली है। और यहाँ पर जो आपका आरक्षित का कोटा होगा उसमें रिक्तियाँ तो बहुत ज़्यादा हैं लेकिन कैंडिडेट उस तरीके से नहीं है, तो यहाँ पर जो आपका कट ऑफ होगा वो ठीक ठाक यहाँ पर आपके नीचे जो है वो जाने वाले हैं। तो कुछ दिन और यहाँ पर आप इंतजार जो है कर लीजिए। संभवतः यहाँ पर बीपीएससी के बीपीएससी का भी अपडेट देखेंगे तो इक्कीस बाईस तारीख के लमसम आपका बोला गया कि जो आपके आंसर की वगैरह रहेंगे वो यहाँ पर आपके जारी जो है कर दिए जाएंगे। और इस महीने के लास्ट तक आप लोग को रिजल्ट को लेकर बोला गया कि इस महीने के लास्ट तक आप लोग का जो टीआरई थर्ड का रिजल्ट होगा वो यहाँ पर आपके बीपीएससी की तरफ से जो है वो जारी कर दिए जाएंगे। हालांकि ऐसा संभावना मतलब बहुत कम लग रहा है, लेकिन बीपीएससी की तरफ से जब बोला गया तो आप यहाँ पर इंतजार जो है कर लीजिए। लेकिन जो आंसर की वगैरह होगा तो कुछ ही दिन के बाद यहाँ पर आपको आंसर की वगैरह जो है वो देखने को मिलेगा और जो आपके ओ एम आर शीट हैं वो भी अपडेट करते हुए बीपीएससी की तरफ से आपका जो है वो जारी कर दिया जाएगा। तो ये आपका रोस्टर क्लियरेंस को लेकर है। तीन चार दिन का यहाँ पर समय माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से आपके दिए गए कि तीन चार दिन में रोस्टर क्लियरेंस यहाँ पर माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का हो जाना चाहिए। संभवतः यहाँ पर प्राथमिक का जो आपका रोस्टर है वो आपके क्लियर हो ही गए होंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा समय पहले आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक प्राथमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से आपके आदेश जो है वो दिए गए थे। तो अभी के लिए तो बस इतना ही अपडेट है। बाकी इसके संदर्भ में जैसे भी अन्य अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन आते हैं आप सभी लोगों को पता होगा कि हम इस platform right to education India जो शेयर कर ही देते हैं। और अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.